Hello everyone, welcome to the DSGuruji. Rajasthan GK अध्ययन का ये सातवां लेक्चर है। छह लेक्चर अपन पढ़ चुके थे, जिसमें अपन ने जलवायु और फिजिकल जो राजस्थान के पार्ट है उनके बारे में अध्ययन किया था। आज का लेक्चर काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, छठे लेक्चर के बाद थोड़ा विलंब हुआ, उसके बाद सातवां लेक्चर आने में टाइम लगा। टेक्निकल इश्यू थे और बहुत सारी कंडीशंस जो है ठीक नहीं थी, इस वजह से वीडियो बना नहीं पाया। क्षमा चाहते हैं। सातवां है ये वीडियो लेक्चर और इसके अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण बातें मैं आपको बताने वाला हूं, जो हर एक एग्जाम में तो आपके आ ही रही है, उसके साथ साथ आपको याद होने में बड़ी कठिनाई भी होती है। तो मैप के माध्यम से स्पेशली अपन समझेंगे। ये चीज़ें पढ़ कर के I think आप याद नहीं कर सकते। इन चीज़ों को समझने के लिए आपको थोड़ा डेटा लगाना पड़ेगा, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा और पॉइंट टू पॉइंट अपन चलेंगे जहां से डायरेक्टली प्रश्न बने हैं और वहीं से प्रश्न उठ करके आता है। अगर याद नहीं होता है तो समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि याद करने वाली चीज़ें बेसिकली Geography में बहुत कम होती है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके दिमाग में छपनी चाहिए, समझ में आनी चाहिए कि क्या क्या चीज़ें किस प्रकार से हो रही है, और मैप काफ़ी ज़्यादा अहम रोल इसमें अदा करता है, तो इसका भी अपन उपयोग लेंगे। तो शुरुआत करते हैं प्रमुख भौतिक विभाग। सबसे पहली बात, ये ये जो टॉपिक है थोड़ा बड़ा होगा तो इसमें दो तीन लेक्चर लगेंगे, फिर अगला टॉपिक स्टार्ट होगा। प्रमुख भौतिक विभाग बेसिकली राजस्थान में अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं ये राजस्थान है। दूसरे मैप को ले लेते हैं, ये राजस्थान है, ये राजस्थान। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे ऊपर जो है वो श्री गंगानगर है। श्री गंगानगर से जस्ट साइड में आपका कौन पड़ जाता है, ये हनुमानगढ़ पड़ जाता है। प्रश्न ये बनता है, जो एग्जाम में प्रश्न आता है, ऐसा नहीं पूछा जाएगा सबसे ऊपर क्या है, क्योंकि प्रश्न पूछने वाला थोड़ा ज़्यादा दिमागदार है अपन से। प्रश्न ये बनाएगा वो, कर्क रेखा से सबसे ज़्यादा दूरी पर राजस्थान का कौन सा जिला स्थित है। चक्कर खा जाएंगे। अब अपन को इसके लिए पता होना चाहिए कि कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है। राजस्थान के पश्चिम में दो जिले पड़ते हैं, एक डूंगरपुर एक बांसवाड़ा, यहाँ से कर्क रेखा गुजरती है। अब यहाँ से सबसे ज़्यादा दूरी कब होगी, जब सीधी दूरी नापी जाएगी। सीधी दूरी नापी जाएगी तो ये वाली दूरी बनेगी। ये कौन सा है, ये है श्री गंगानगर। प्रश्न का आंसर ऐसे निकालना है, रटने से याद नहीं होगा। ऐसे ही प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न कहेगा कि ऐसे जिले का नाम बताओ जिसमें से जो स्टेशन है, रेलवे स्टेशन, क्योंकि ये प्रश्न बना हुआ है इसलिए मैं ले रहा हूं, वो दोनों स्टेट राजस्थान और मध्य प्रदेश के मध्य में स्थित है रेलवे स्टेशन, तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा भवानी मंडी। तो इस प्रकार से आपको जिला बताना पड़ेगा। अब यहाँ से अगर आपको मैप का पता है तो आप सबसे पहले देखेंगे बांसवाड़ा है, प्रतापगढ़ है, चित्तौड़गढ़, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मिली हुई है, झालावाड़ है, कोटा है, तो वहाँ से फिर आपको लगाना पड़ेगा कोटा।
ऐसे ऐसे प्रश्न यहाँ से निकल निकल करके आएंगे और आकृतियों पर भी प्रश्न बनेंगे कि कौन से जिले की आकृति क्या है, सर्पिलाकार आकृति का कौन सा है, लोमड़ी जैसा कौन सा है, त्रिशूल जैसा कौन सा, अलग अलग चीज़ें के प्रश्न पूछे गए हैं। तो सारी चीज़ें डिटेल में अपन अध्ययन करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट लेते हैं, आगे चलते हैं। क्षेत्रफल बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। क्षेत्रफल बेसिकली अपना जो है तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस पॉइंट सेवन फोर वर्ग किलोमीटर ये है। वर्ग किलोमीटर ऐसे क्योंकि जो भूभाग है उसका क्षेत्रफल स्क्वायर फीट में अपन नापते हैं, जो देश के कुल भाग का दस पॉइंट इकतालीस परसेंट है। ध्यान रख लेना, देश के कुछ भाग कुल, कुल भाग का दस पॉइंट इकतालीस परसेंट है। And this is a question of India G K, क्योंकि ये राजस्थान जो है सबसे बड़ा है देश में क्षेत्रफल की दृष्टि से। और राजस्थान राज्य के भारत, राजस्थान जो है भारत के उच्च उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित है। अब उत्तर पश्चिम दिशा मतलब क्या होती है, इसलिए आपको मैप में समझना पड़ेगा। मैप लाते हैं, ये भारत है। अब भारत के अंदर अपन देखें तो ये होता है उत्तर, ये होता है दक्षिण, ये होता है पूर्व, ये होता है पश्चिम। तो पूर्व में तो सेवन सिस्टर्स हैं, आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। और इधर देखें पूर्वांचल का जहाँ नाम आता है तो ऐसा बताते हैं कि उत्तर प्रदेश में गोरखपुर की सीट और उसका समस्त एरिया पूर्वांचल का एरिया होता है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो उत्तर प्रदेश का ये पूर्वांचल यहाँ पर है, ठीक है, और राजस्थान का पूर्वांचल यहाँ पर होगा, भारत का पूर्वांचल यहाँ पर होगा, ठीक है। पूर्वांचल पूर्वांचल में कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। तो पूर्व ये है, पश्चिम क्या होगी, पश्चिम ये होगी। पश्चिम, पश्चिम का नाम आता है पश्चिमी सभ्यता ध्यान आ जाती है। मैप में आगे जाएंगे तो अपने पास पहले पाकिस्तान आएगा और उसके बाद तमाम देश आ जाएंगे। मैप में कभी देखना वर्ल्ड के में तो पश्चिम के लोग आ जाएंगे। पश्चिम में हमारे पास जैसलमेर है जो कि थार के मरुस्थल के रूप में जाना जाता है, पूरी दुनिया में फेमस है। तो ये कहा गया है पश्चिमी उत्तर भाग में राजस्थान है। तो जब उत्तर ये है, उत्तर तो ऊपर आ रहा है और पश्चिम इधर है, तो ये जो भाग हुआ इस भाग को अपन क्या कहेंगे, पश्चिमी उत्तर भाग। और ये क्या हो गया अपना साउथ वाला भाग। तो ये पश्चिमी साउथ भाग इसे यहाँ पर अपन कह सकते हैं। और इस प्रकार से ये सारी चीज़ें डिवाइड होती है। तो आपको समझ में आ गया पश्चिमी उत्तर में अपन क्यों है, क्योंकि एक तो अपन ऊंचाई में है, नीचाई में अपन नहीं है, अपन ऊंचाई में है, वी आर नॉर्थ इंडियन, ठीक है। और यहाँ ये पश्चिम आ रहा है तो इस वजह से अपन पश्चिमी भाग में है, पश्चिमी उत्तर भाग में। समझ में आ गया, भूलोगे तो नहीं।
क्षेत्रफल की दृष्टि से ये इजराइल से सत्रह गुना, श्रीलंका से पाँच गुना, इंग्लैंड से दो गुना है। और बड़ी दिक्कत की बात यह है कि इजराइल और इंग्लैंड दोनों ऐसे देश हैं जो अपन से ज़्यादा आगे बढ़ चुके हैं, तरक्की कर चुके हैं। अपन इतना बड़ा स्टेट है, देश की तो बात छोड़ दी, स्टेट है, उसके बावजूद भी इनकी बराबरी नहीं कर पा रहे हैं। श्रीलंका भी कई मायनों में अपन से आगे हैं, लेकिन फिलहाल वहाँ की राजनीतिक कंडीशन ठीक नहीं चल रही है। आपातकाल की घोषणा के लगभग लगभग वाला समय वहाँ पर चल रहा है। पूर्वी राजस्थान से पश्चिमी राजस्थान की ओर जिलों का आकार क्षेत्रफल की दृष्टि से बढ़ता है। ध्यान से देखिएगा, पूर्व से पश्चिम चलेंगे। अब पूर्व से पश्चिम चलेंगे तो कैसे बढ़ेगा? ये आपका राजस्थान रहा, थोड़ा अच्छा वाला मैप ले लेते हैं। ये आपका राजस्थान रहा, ये अपना पूर्व है, ये अपना पश्चिम है, ठीक है। छोटा सा जिला है धौलपुर, भरतपुर, ये दौसा, दौसा तो बहुत छोटा जिला है। यहाँ से चलेंगे फिर जयपुर आया, बड़ा जिला है। फिर चलेंगे अपन जोधपुर, फिर चलेंगे बाड़मेर, बड़ा है, जैसलमेर बहुत बड़ा है। पूरब से पश्चिम चलेंगे जिले बढ़ेंगे, पश्चिम से पूर्व की ओर आएंगे जिले छोटे होते जाएंगे। क्यों होते जाएंगे? क्योंकि इधर रेगिस्तान है। मैंने बताया था आपको बारह जिले ऐसे हैं जिन्हें मरुस्थल की श्रेणी में रखा गया है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। मरुस्थल होगा, क्षेत्र बढ़ेगा और क्षेत्र बढ़ेगा तो थार आएगा, थार आएगा तो जिला बढ़ेगा। ध्यान रख लीजिएगा, ये जिले बड़े हैं, ये ये फिर इधर आते आते छोटे हो जाते हैं। समझ में आ गई बात? आगे चलते हैं। आगे इसमें लिखा हुआ है जनसंख्या की दृष्टि से घटता जाता है। मतलब आप समझे, क्षेत्रफल तो बढ़ रहा है यहाँ पर, जनसंख्या जो है वो कम होती जा रही है। यानी कि आप जाकर के देखें भरतपुर में ज़्यादा लोग रहते हैं जैसलमेर के मुकाबले, यानी कि बड़ा तो है लेकिन खाली पड़ा है। क्यों पड़ा है? जस्ट because of रेगिस्तान, पानी नहीं होगा, पिएंगे क्या। आगे हम देखें तो ये आता है राजस्थान का राज्य वर्तमान में क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है। अब ये वर्तमान में क्यों लिखा है? ये तो पहले से भी है। वर्तमान में इसलिए लिखा है, कल को एग्जाम से पहले अगर कोई अमेंडमेंट आ जाए, राजस्थान को दो स्थान में डिवाइड कर दिया जाए, क्योंकि ऐसा होता रहता है, कोई बड़ी बात नहीं है। पहले उड़ीसा, फिर उसको तोड़ करके अलग बना दिया तेलंगाना वगैरह, तो ऐसे इसलिए से वर्तमान शब्द यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। राज्यों के दर्जा एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य के गठन के कारण मिला था। पहले मध्य प्रदेश बड़ा था लेकिन फिर छत्तीसगढ़ टूट गया था, और एक नवंबर 2000 को अटल बिहारी वाजपेयी मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री थे उस टाइम पे, तो वहाँ से उन्होंने छत्तीसगढ़ बनाया गया। फिर उसके बाद सारी चीज़ें हुई। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम चौड़ाई जो है वो 869, आपको ऐसे ही याद रखना है, 869, ठीक है, किमी है। उत्तर से दक्षिण की लंबाई 826, तो एट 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 सब में आएगा, एक आएगा सिक्स नाइन, एक आएगा two six, six nine two six आप याद रखेंगे, इजीली आपको याद हो जाएगा।
जनसंख्या, जनसंख्या को बड़ी डिटेल से अपन जानेंगे क्योंकि 2019 और 2020 तक ये डेटा काम आएगा, उसके बाद ये डेटा व्यर्थ हो जाएगा क्योंकि उसके बाद 2021 की जनगणना के डेटा आ जाएंगे। तो सेंसस जो है वो अपन डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पे एक लाइन है तो बता देता हूँ। 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या, ये देख लीजिए, पूरा डेटा यहाँ पे दिया हुआ है, छः करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस, याद रखना है आपको। यह देश की कुल जनसंख्या का, जनसंख्या का पाँच पॉइंट छः सात प्रतिशत है, यानी कि हमारे यहाँ पे जनसंख्या जो है इतनी ज़्यादा नहीं रहती, यूपी में बहुत रहती है। पृथ्वी की जलवायु स्थिति व समय निर्धारण करने के लिए दो रेखाओं का अध्ययन किया जाता है, अक्षांश और देशांतर। ये एक्सिस होते हैं, एक्स एंड वाई एक्सिस, उसे हम अक्षांश और देशांतर कहते हैं भूगोल की भाषा में। पृथ्वी को दो समान भागों में विभाजित करने वाली रेखा को अक्षांश रेखा हम जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर मानते हैं। भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा इसे कहते हैं। अक्षांश रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में विभक्त, सिंपल सी बात है, इतना डिटेल में जाना नहीं। ये, ये आपकी पृथ्वी है, थोड़ा रुक जाइए, ये आपकी पृथ्वी है, उत्तर से दक्षिण की ओर बांट रही है, ये उत्तर हो गया, ये दक्षिण हो गया, तो क्या हो गया, ये हो गई अक्षांश रेखा रेखा, इसे क्या कहेंगे अपन, अक्षांश रेखा। और बीच में से काट रही है पूर्व से पश्चिम की ओर, तो ये हो जाती है देशांतर रेखा। और कोई ज़्यादा डिटेलिंग याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखना है। अब सबसे पहला बात मैं आपको बता दूं आपको, ये तो रेखा में डिवाइड कर दिया, इसको कोई मोल नहीं है इसका, ठीक है। ये क्यों किया गया है ये प्रश्न बनता है, किसी ने बताया नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ आपको। ये इसलिए डिवाइड किया गया कि किसी भी चीज़ को अपन एक्सिस में डिनोट कर देते हैं तो किसी भी पॉइंट का अपन जो है कोऑर्डिनेट पता कर सकते हैं। थोड़ी मैथमेटिकल लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, आपको हिंदी में बताता हूँ। अगर अपन ने यहाँ कोई पॉइंट लगा दिया ये, अब ये क्या है, ये है आपका y और ये है x, ये दोनों जो है एक्सिस हैं, मतलब ये हिंदी में एक्सिस को क्या कहते हैं, आप मान के चलिए ये जो अक्षांश और देशांतर है। अब यहाँ पर अपन मान ले कि एक है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है, ये दो मैं लिख देता हूँ। तो इस जो पॉइंट ये बना है, इस पॉइंट को अपन क्या लिख सकते हैं, दो कॉमा दो, ये ये पॉइंट है दो कॉमा दो। तो ये क्या हो गई, इस पर्टिकुलर पॉइंट की क्या हो गई, स्थिति हो गई, भाई इस जगह पर ये पॉइंट है। तो भारत देश जो है कहां पर स्थित है, इसके कोऑर्डिनेट क्या है, इसके बिंदु क्या है जहां पर स्थित है। तो दिशा निर्धारण के लिए या स्थिति निर्धारण के लिए ये किया गया है। मैथमेटिकल पद्धति है जो Geography में अपनाई गई है, सिंपल है। तो उस हिसाब से जो मैंने अभी आपको नियम बताया, उस हिसाब से भारत जो है आठ डिग्री और चार मिनट उत्तरी अक्षांश से और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में स्थित है। ध्यान रख लीजिएगा, आठ डिग्री चार मिनट और आठ डिग्री जो है आपका सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। राजस्थान जो है तेईस डिग्री तीन मिनट, ये याद करना है, पूछा जाता है अक्सर, तेईस डिग्री तीन मिनट अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश पर ये स्थित है। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैप में बिल्कुल साफ बताया गया है उत्तरी अक्षांश, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दोनों चीज़ें दी गई है, तीस डिग्री बारह मिनट और तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश पर यह है राजस्थान। अब देशांतर की बात की जाए तो भारत जो है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर और सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित, यानी भारत जो है इसी इसी कोऑर्डिनेट के बीच में आएगा। राजस्थान भी इसी प्रकार से ये पूरा ये यही यही फैला हुआ है। तो यहाँ पर तो आ जाएगा आपका जैसलमेर का कोऑर्डिनेट, यहाँ पे आ जाएगा आपका धौलपुर या जो भी यहाँ पे पूर्व में होगा उसका कोऑर्डिनेट। तो ये है सिक्सटी नाइन पॉइंट तीस डिग्री पूर्वी देशांतर और सेवेंटी एट पॉइंट सत्रह डिग्री, सेवेंटी एट डिग्री और सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर पर। ये बोलने में थोड़ा कन्फ्यूजन होता है, तो आप इसको एग्जाम से पहले एक बार देख के जरूर जाएं क्योंकि ये याद होना जरूरी है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अपन आकृति। आकृति के बारे में एक वैज्ञानिक है जो जिनका नाम है टी एच हैंडले, प्रथम विद्वान थे जिन्होंने बताया थे राजस्थान की आकृति विषम कोणीय चतुर्भुज या पतंगाकार है। बेसिकली है भी ऐसी, अपन ने देखा है पतंग के आकार का ही ये होता है। राजस्थान की जो स्थलाकृति है वह वेगनर सिद्धांत पर स्थापित की गई है, इस पे आधारित है, तो आपको ये ध्यान रखना है वेगनर सिद्धांत। जलवायु उष्णकटिबंधीय है, शुष्क आर्द्र सभी प्रकार की जलवायु पाई जाती है, तो आपको पता होगा, मैंने पहले पढ़ा दिया जलवायु डिटेल में। अगर राजस्थान के विस्तार की बात की जाए तो राजस्थान का विस्तार जो है, सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी बिंदु। उत्तरी बिंदु में ये जो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं ना, कोणा, बोरकुंड, सिलान, कटरा, ये बेसिकली लास्ट पोस्ट है। लास्ट पोस्ट यानी लास्ट गांव है ये, उसके बाद दूसरा स्टेट शुरू हो जाएगा। तहसील की बात आती है, जिले की बात आती है, जिला सबको पता रहता है, गांव पूछे जाते हैं या फिर तहसील पूछी जाती है। तो उत्तर में तो श्रीगंगानगर है ही, आपने देखा अभी सब कुछ डिटेल आपको मिल चुकी है। श्रीगंगानगर में जो है सूर्य की किरण का जो है तिरछापन सर्वाधिक होता है। एक बात मैं आपको बताऊं, होता क्या है, भूमध्य रेखा जो होती है ना, उससे जैसे जैसे ऊपर जाते जाएंगे उत्तर की दिशा में, जैसे जैसे सूर्य की किरणें तिरछी होती जाएगी, ठीक है। तो भूमध्य रेखा से ऊपर जाएंगे उत्तर की ओर, तो उत्तर श्रीगंगानगर आ रहा है, तो यहाँ पे जो किरणें जो है सूर्य की तिरछी हो जाएगी, भूमध्य रेखा पे एकदम सीधी पड़ेगी।
राजस्थान में श्रीगंगानगर कर्क रेखा से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है। क्यों स्थित है अभी बताया था मैंने जस्ट पहले, क्योंकि नीचे नीचे साउथ में है कर्क रेखा और राजस्थान के साउथ से गुजर रही है, और ये तो उत्तर में पड़ता है। भूमध्य रेखा पर सूर्य की किरणें सबसे सीधी पड़ती है, पहले बता दिया मैंने आपको। जहाँ यहाँ से जो जो उत्तर की ओर बढ़ते हैं त्यों त्यों सूर्य की किरणें तिरछी होती जाती है। अब ये अपने बात की। दक्षिणी बिंदु है बोरकुंड, गांव का नाम है, और बांसवाड़ा जिले की कुशलगढ़ तहसील में स्थित है बोरकुंड। आपको ध्यान रखना है, ऊपर का है कोणा, नीचे का है बोरकुंड, ठीक है। और सिंपल सा लॉजिक ये भी लगा सकते हैं, कुंड है पानी होगा तो नीचे पानी होता ही है। पूर्व में जो पूर्वी बिंदु है वो है सिलान, और इसका गांव का नाम है सिलान। और आप यहाँ पे मैप से देख पाएंगे पूर्व में क्या पड़ता है आपका, धौलपुर पड़ता है। धौलपुर की ये सिलान एक गांव है जहाँ पर ये राजखेड़ा एक तहसील है, वहाँ पे ये पूर्व बिंदु राजस्थान का माना जाता है। आगे बात करें तो धौलपुर जिले में इस सिलान गांव की सबसे बढ़िया खासियत यह है, सिलान जो है सबसे पहले सूर्य उदय यहाँ होता है, सबसे पहले सूर्यास्त भी यहीं होता है, सबसे पहले सूर्य आता है, सबसे पहले सूर्य जाता है। यह है आपका धौलपुर का सिलान क्षेत्र। एक बात और भी है, धौलपुर का क्षेत्रफल जो है तीन हज़ार चौंतीस वर्ग किलोमीटर है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला जो है वो आपका धौलपुर ही पड़ता है। एक बात और बता दूं, क्षेत्रफल की दृष्टि से कह रहा हूं यहाँ पे, ठीक है ना, क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जाए तो ये बताना है, वरना अलग अलग जिले चेंज होंगे, अपन आगे जानेंगे। पश्चिमी बिंदु जो है वो कटरा है और ये जैसलमेर जिले में सम जो एक तहसील है वहाँ एक गांव है, बेसिकली गांव का नाम है कटरा, तहसील का नाम है सम, ठीक है। राज्य का सबसे बड़ा जो क्षेत्रफल की दृष्टि से जिला देखा जाए जैसलमेर है। सबसे बड़ी पंचायत समिति जो है वो भी जैसलमेर के अंदर ही है और राजस्थान का पश्चिमी जिला जो है वो जैसलमेर है। अपन ने सारी चीज़ें डिटेल में जानी। अब इस डायग्राम के माध्यम से समझते हैं किस प्रकार से सारी चीज़ें भी मैंने जो बताई वो हो रही है। राज्य में सबसे बाद में जो सूर्य अस्त होता है वो होता है जैसलमेर के कटरा गांव में। क्यों होता है? क्योंकि ये जो है आपके पश्चिम में पड़ता है। पूर्व में सूर्य जो है पहले आएगा और पहले जाएगा। पूर्व में कौन पड़ रहा है? पूर्व में अपना धौलपुर पड़ रहा है। धौलपुर में कौन सा चीज वो पड़ रहा है? धौलपुर में सिलान पड़ रहा है। तो ध्यान रख लेना, राजखेड़ा तहसील सिलान। तो ये हो गया आपका, समझ में आ गई बात। श्रीगंगानगर तहसील जो है गंगानगर ही है, गांव का नाम है कोणा। बांसवाड़ा में कुशलगढ़ है और बोरकुंड नाम है, कुंड है नीचे, कुंड में पानी होता है, नीचे रहता है। सिंपल सा लॉजिक है। जिला जैसलमेर है, सम तहसील है, गांव का नाम है कटरा, बता दिया। और नागौर जिला जो है डायगोनल अगर अपने यहाँ से खींचे तो मकराना गांव यहाँ पर आएगा। एक बार फिर से देख लेते हैं राजस्थान को। तो ये आपका राजस्थान है, आपका नहीं मेरा भी राजस्थान है। और सबसे मध्य में जो जिला है आप देख सकते हैं ये बढ़ता है नागौर, लेकिन अजमेर माना जाता है क्योंकि नागौर भी थोड़ा ऊपर चला जाता है, इसलिए अजमेर मध्य में माना जाता है, नागौर भी वैसे मध्य में ही कहा जा सकता है। और अलग अलग प्रकार के ज़िले हैं, जैसे मैं शुरुआत से आपको लेकर के चलूँ तो श्री गंगानगर जो है वो पंजाब के टच में है और इधर से हनुमानगढ़ भी पंजाब को थोड़ा सा टच करता है ऊपर के यहाँ से। उसके बाद आता है बीकानेर। बीकानेर में एक मंदिर है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, करणी माता जी का मंदिर है। बीकानेर से समथिंग 12 या 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और वहाँ पर चूहों की वजह से उस माता जी का जो है मान्यता है और चूहे वहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं, तो चूहों के कारण भी फेमस है, इस प्रकार का प्रश्न बन जाता है। करणी माता जी है, ऐसा माना जाता है पूर्वज जो थे वहाँ के वो डेथ होते हैं उनकी और वो चूहे बन जाते हैं, ऐसा पौराणिक कथाओं के आधार पर सब कुछ है। बात करूँ मैं चूरू की, तो चूरू रेगिस्तान मरुस्थलीय ज़िले में आता है। टोटल 12 मरुस्थलीय अपने ज़िले हैं। झुंझुनू बेसिकली एक ऐसा ज़िला है जो राजस्थान के सीमावर्ती क्षेत्रों में गिना जाता है और यहाँ का एक इंस्टीट्यूट है पिलानी, बिरला इंस्टीट्यूट और पिलानी इंस्टीट्यूट, जो काफ़ी ज़्यादा महत्व रखते हैं। बहुत सारी चीज़ें वहाँ से इस रूप में फेमस है, तो इससे भी प्रश्न बन जाता है। भरतपुर जो है वो पूर्वोत्तर क्षेत्र का ज़िला है। सबसे आगे जो आता है वो धौलपुर आता है, उसके बाद पूर्व में देखे जाए तो फिर भरतपुर ही आता है। उसके बाद करौली आ जाता है। पहले सवाई माधोपुर और करौली एक ही ज़िले के अंदर थे, लेकिन बाद में उनको तोड़ दिया गया। सवाई माधोपुर जो है ये एक ऐसा ज़िला है जहाँ पर tiger reserve, national tiger reserve park है और टाइगर जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पाए जाते हैं। उसके बाद अपना आता है कोटा जिला। कोटा जिला बेसिकली शैक्षणिक नगरी के रूप में जाना जाता है। सत्तर के दशक में से औद्योगिक नगरी कहा जाता था क्योंकि भारत में कई सारे उद्योग थे जो कोटा में भी थे, उसका कुछ एक पार्ट। और जो यूरिया फैक्ट्री है राजस्थान में टोटल दो ही है, दोनों ही कोटा जिले के अंदर ही आती है। तो ये भी इस प्रकार से प्रश्न बनता है। बारां जो है ये भी हाड़ौती क्षेत्र का ही जिला है और बारां की सबसे मुख्यतः एक बात मानी जाती है कि यहाँ पर एक जनजाति है सहरिया, जिससे कई सारे प्रश्न तो बने ही हैं लेकिन वो बहुत कम मात्रा में बची है, वो बारां के अंदर ही पाई जाती है। झालावाड़ जो है यहाँ का गागरोन का किला बहुत ज़्यादा फेमस है, एमपी के संबंध का जिला ये है, टच करता है। आगे चलें अपन तो बूंदी। बूंदी के अंदर से सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि तारागढ़ एक गढ़ यहाँ पर है जो अक्सर प्रक्रियाओं में आता है और दिक्कत ये होती है कि अजमेर के अंदर भी तारागढ़ है, अब कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये सबसे प्रमुख कंफ्यूज करने वाला प्रश्न राजस्थान जीके का माना जाता है। तो आप ये मानकर चलिए, अगर अजमेर ऑप्शन में हो तो अजमेर लगाना है, अगर बूंदी ऑप्शन में हो बूंदी लगाना है, अगर दोनों ऑप्शन में हो तो अजमेर लगाना है। ठीक है, मैंने क्या कहा, अजमेर हो तो अजमेर, बूंदी हो तो बूंदी और दोनों हो तो अजमेर, क्योंकि तारागढ़ अजमेर में भी है, बूंदी में भी है। इसके बाद अपना आता है चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ की सबसे खास बात ये चंबल नदी जो कि राजस्थान में बहने वाली, जो पूरे साल बहने वाली नदी है, और चित्तौड़गढ़ से ही वो सबसे पहले एंटर करती है राजस्थान में और उसके आगे जाकर के ये कोटा बूंदी क्षेत्र में जाती है।
और इसके बाद आता है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ राजस्थान का सबसे नया जिला है, ये बना था 2008 में, 26 जनवरी 2008 को। और उसके बाद अपन देखें बांसवाड़ा। बांसवाड़ा, डूंगरपुर, ये आपके दक्षिण के ज़िले हैं, ये आदिवासी क्षेत्रों में गिने जाते हैं। प्रतापगढ़ भी आदिवासी क्षेत्र है। और बांसवाड़ा के अंदर बेसिकली और डूंगरपुर के अंदर कर्क रेखा गुजरती है। अब बात करते हैं उदयपुर की। उदयपुर के अंदर एक उदय विलास है, जहां अभी हाल ही की अगर मैं बात करूं तो एक पुरस्कार मिला है, उसका नाम है सैफ पुरस्कार। ये पर्यटन और एक प्रकार से दर्शनीय दृष्टि से दिया जाता है। इसी तरह से अगर मैं बात करूं तो सिरोही, जालोर, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, अन्य कई सारे जिले हैं। टोटल अपने यहाँ पर 33 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिनका डिटेल अध्ययन वीडियो हमने पहले जारी कर रखा है, तो हम डिटेल ले सकते हैं। आगे चलते हैं, फिलहाल डिटेल में अध्ययन करते हैं। यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं, राजस्थान से जो टच करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा, वो करती है आपकी पाकिस्तान की, जो कि इधर है, आप देख सकते हैं। बाकी जो, जो राज्य हैं वो टच करते हैं, इसमें एक गुजरात आता है, एक मध्य प्रदेश आता है, एक आता है हरियाणा, एक आता है पंजाब। तो आपको याद रखना है, 1 2 3 4 5 ही राज्य हैं जो टच करते हैं, और सबसे ज़्यादा जो टच करता है वो करता है मध्य प्रदेश। ये सारी चीज़ें हो गई राजस्थान के बारे में। स्थलीय सीमा और इसके बारे में कुछ एक फैक्ट और हैं जिनको अपन अगले लेक्चर में लेंगे। ये लेक्चर थोड़ा बड़ा हो रहा है। फिलहाल लिए धन्यवाद। I hope आपको समझ में आया होगा मैप के माध्यम से और चीज़ें जो है, और, और भी कोई जानकारी लेनी हो, समझना हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो, पूछना हो, आप पूछ सकते हैं, सारी चीज़ें आपको बता दी जाएगी। फिलहाल के लिए धन्यवाद। बने रहिए DSGuruji के साथ। अगर कोई सुझाव देना चाहें तो कमेंट लिख सक-, लिख कर बता सकते हैं। Thank you.